अमूमन आजकल इंडियन घरों में आपको ब्रेड का कंजप्शन काफ़ी ज़्यादा देखने को मिला होगा। कई लोग नाश्ते में ब्रेड खाना प्रेफर करते हैं, लेकिन मार्केट्स में इतने सारे ब्रेड के जो ऑप्शन अवेलेबल है कि लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा खाएँ। स्पेशली तीन टाइप के ब्रेड में तो लोग सबसे ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं। एक तो नॉर्मल जो ब्रेड आता है White Bread वो, दूसरा Brown Bread और तीसरा Multigrain Bread. तो आखिर इन तीनों में से कौन सा ब्रेड आपकी हेल्थ के लिए सबसे अच्छा है, कौन सा ब्रेड आपको खाना चाहिए, सेहत की बात में आज उसी के बारे में बात करेंगे। हाय, मेरा नाम है मेघा और आप देख रहे हैं NBT Life. सबसे पहला ब्रेड होता है White Bread. White Bread देखने में तो व्हाइट होता है, इसके अलावा वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है, लेकिन इसमें रिफाइंड व्हीट फ्लावर का यूज़ होता है जिसे हम लोग मैदा कहते हैं। तो ये जो मैदे वाला ब्रेड होता है ना, ये हमारी हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है, क्योंकि ये इतना ज़्यादा प्रोसेस्ड होता है कि इसमें से जितने भी विटामिन, मिनरल्स, पोटेशियम होते हैं वो सब निकल जाते हैं। बस ये देखने में और खाने में सॉफ्ट होता है, लेकिन ये हमारी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता, हमारे डाइजेशन के लिए भी अच्छा नहीं होता है। दूसरा होता है brown bread. Brown bread mostly जो है वो होल व्हीट फ्लावर से यूज होता है, यानी कि आटे से बना हुआ। तो आटे वाला जो ब्रेड होता है वो हमारी हेल्थ के लिए अच्छा होता है, इसमें हमें बहुत हद तक फाइबर्स, विटामिन्स, मिनरल्स, पोटेशियम मिलते हैं। लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि market में बहुत सारे लोग जो White Bread मिल रहा होता है उसी में फूड कलर और प्रिजर्वेटिव डालकर उसे ब्राउन कलर का कर देते हैं और फिर उसे Brown Bread की तरह बेचते हैं। लेकिन अगर आप इंग्रेडिएंट लिस्ट में पढ़ेंगे तो आपको साथ-साथ समझ में आ जाएगा कि इसमें जो आटे हैं उसकी क्वांटिटी कितनी है। और तीसरा होता है Multigrain ब्रेड्स। जैसा कि नाम है Multigrain ब्रेड्स, यानी इसमें बहुत सारे अनाज होंगे। आपको इसमें गेहूं मिल जाएगा, आपको इसमें जौ मिल जाएगा, बाजरा मिल जाएगा, राई मिल जाएगा, बहुत हद तक इसमें ओट्स भी डाले जाते हैं और बहुत सारे सीड्स भी डाले जाते हैं। और ये one of the best breads है market में मिलने वाले। इसमें आपको सारे फाइबर्स, पोटेशियम, मिनरल्स मिलते हैं। ये हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए भी अच्छा होता है, हमारी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है और हमारे टमी को भी बहुत टाइम तक फुल रखता है। तो ये तो हो गए market में मिलने वाले तीन ब्रेड्स जिसके बारे में हमने आपको बताया। अब तीनों में डिफरेंस क्या है और तीनों में सबसे ज्यादा न्यूट्रिएंट्स किसमें पाए जाते हैं उसके बारे में भी डिस्कस करते हैं। देखिए, जिसमें सबसे ज्यादा कम न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं वो होता है नॉर्मल White Bread. क्योंकि ये मैदे से बना होता है तो इसमें आपको बहुत ज्यादा विटामिन, मिनरल्स, कैल्शियम इसकी मात्रा जो है काफी हद तक कम रहती है और ये प्रोसेस भी बहुत ज्यादा रहता है, तो बहुत हद तक ये मोटापे का रीजन होता है, डायबिटीज का रीजन होता है। तो इसीलिए White Bread को आप बहुत ही कम कंज्यूम करें और हो सके तो ना करें। दूसरा आता है Brown Bread. हालांकि जैसा हमने आपको पहले बताया कि बहुत से लोग Brown Bread को कलर डाल करके बेचते हैं, तो प्लीज उसको अवॉइड करें। इंग्रेडिएंट लिस्ट पढ़ें कि वो आटे से ही बना हुआ है। Brown Bread में आपको White Bread के मुकाबले ज्यादा न्यूट्रिएंट्स मिल जाएंगे जो हमारी बॉडी के लिए अच्छा होता है। ये इजीली डाइजेस्टिव फूड भी होता है, इसके साथ ही इसमें शुगर की मात्रा थोड़ी कम होती है और हमारे ये इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है। तीसरा है Multigrain Bread. इसमें आटा तो होता ही है, उसके अलावा आपको और भी अनाज मिल जाते हैं। इसमें आपको राई, ज्वार, बाजरा, ओट्स मिल जाते हैं, सीड्स मिल जाते हैं, जिसमें आपको सारे न्यूट्रिएंट्स मिल जाते हैं और काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में भी मिल जाते हैं। तो ये हमारी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए भी अच्छा होता है, हमारा वेट गेन भी नहीं करता है। इसके साथ ही इसमें हमें सारे न्यूट्रिएंट्स इन दोनों ब्रेड के मुकाबले में मिल जाते हैं और इसमें शुगर का जो ग्लूकोज लेवल है वो भी बहुत कम रहता है। तो अगर इन तीनों में कंपैरिजन करें तो multigrain bread is the winner. तो White Bread तो आप बिल्कुल अवॉइड करें, वो खाना वैसे भी आपकी सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है। अगर आप Brown Bread कंज्यूम कर रहे हैं तो इंग्रेडिएंट्स लिस्ट ज़रूर पढ़ें कि उसमें होल व्हीट फ्लावर ही है, कहीं रिफाइंड फ्लावर डाल करके उसमें कलर डाल के तो नहीं बेचा जा रहा है। और तीसरा Multigrain Bread तो आपके लिए वैसे भी बहुत अच्छा है, लेकिन उसमें भी आप इंग्रेडिएंट लिस्ट ज़रूर चेक करें कि उसमें आटा और जो बाकी अनाज है उसकी क्वांटिटी कितनी है। आप शुगर का लेवल चेक करें कि उसमें शुगर की मात्रा कितनी है, प्रिजर्वेटिव्स चेक करें कि उसमें प्रिजर्वेटिव्स कितने डले हुए हैं। तो market में मिलने वाले जो ब्रेड के ऑप्शंस होते हैं उसके बारे में हमने आपको बताया कि कौन सा ब्रेड आपकी health के लिए सबसे अच्छा होता है। आप कौन सा ब्रेड खाते हैं हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसी और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए NBT Life को फॉलो करना ना भूलें।